हे एवरीवन, जब कुछ सिंपल सा खाने का मन करे तो एक बार ये गुजराती कढ़ी और मटर की ये खिचड़ी बना के ट्राई ज़रूर करें। ये कॉम्बो खाने में एकदम सिंपल है और बहुत ही डिलीशियस है, आपके मन को शांति मिल जाएगी ये खा के। तो इसे बनाने के लिए ना मैंने यहाँ पे आधा कप खिचड़ी के चावल और आधा कप मूंग की दाल ली है और इसे ना मैंने 15 से 20 मिनट के लिए भिगो के रखा था। अब अच्छे से इसे पानी से हमें पहले वॉश कर लेना है दो तीन बार। ये देखिए खिचड़ी को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब खिचड़ी बनाने के लिए मैं यहाँ पे कुकर ले रही हूँ। इसके अंदर हम दो टेबलस्पून तेल गरम करेंगे। आप चाहो तो घी में भी ये खिचड़ी बना सकते हो। अब तेल गरम हो जाए तो इसके अंदर हम एक टीस्पून जीरा डालेंगे, वन फोर्थ टी स्पून हींग और वन फोर्थ टी स्पून हल्दी ऐड करेंगे। और मैंने यहाँ पे आधा कप मटर लिए हैं, वो इसमें ऐड करेंगे। और इसके साथ ही मैंने यहाँ पे एकदम छोटी साइज़ का आलू काट के लिया है, वो भी ऐड कर लेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं करना तो स्किप कर सकते हो। अब हमें आलू और मटर को ना दो मिनट के लिए पहले तेल में सौते कर लेना है। अब हम इसके अंदर भिगोए हुए दाल और चावल ऐड करेंगे और इसके साथ ही हम इसके अंदर दो ग्लास भर के पानी ऐड करेंगे और ऊपर से हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी ऐड कर लेंगे। अच्छे से खिचड़ी को हमें मिक्स कर लेना है। अब कुकर का ढक्कन बंद करने से पहले ना खिचड़ी में हम एक उबाल आने देंगे। तो ये देखिए अच्छे से उबाल आ गया है, तो अपना ढक्कन बंद कर देंगे और बस दो ही सीटी में हमारी ये खिचड़ी बनके रेडी हो जाएगी। मूंग दाल और मटर वाली ये खिचड़ी ना खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है और घी के साथ तो बहुत ही मज़ा आता है इसे खाने में। अब चलिए खिचड़ी के साथ खाने के लिए ना हम एक कढ़ी बना लेंगे। तो ये ना हम गुजराती मीठी वाली कढ़ी बना रहे हैं, इसके साथ ये बहुत ही डिलीशियस लगती है। तो कढ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा कप दही लिया है। इसके अंदर हम दो टेबलस्पून भर के बेसन ऐड करेंगे और हल्का सा वन फोर्थ कप जितना पानी ऐड करके इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। अब मैं इसके अंदर ना डेढ़ कप जितना पानी और ऐड कर रही हूँ और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे ताकि बेसन के ना कोई भी लम्स इसमें ना रहे। और ये देखिए हमारा कढ़ी के लिए ना घोल बन के रेडी हो गया है। तो चलिए अब हम इसका तड़का रेडी करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है, इसके अंदर हम एक टेबलस्पून तेल डालेंगे और दो टेबलस्पून जितना हम इसमें घी ऐड करेंगे। घी गर्म हो गया है तो इसके अंदर हम एक दालचीनी का टुकड़ा ऐड करेंगे, चार लौंग ऐड करेंगे, दो सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे, आधा टीस्पून मेथी दाना ऐड करेंगे और एक टीस्पून इसमें हम जीरा ऐड करेंगे। जीरा को हल्का सा क्रैकल हो जाने देंगे। अब मैं इसके अंदर आधा टीस्पून हींग ऐड कर रही हूँ। हींग इसमें हम ज़्यादा ऐड करेंगे, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और थोड़ा सा कड़ी पत्ता ऐड कर लेंगे। अब हमने जो कड़ी वाला घोल बनाया है वो इसके अंदर ऐड कर लेंगे। ऊपर से हम एक टेबलस्पून धनिया जीरा पाउडर ऐड करेंगे और वन फोर टीस्पून मैं इसमें ना किचन किंग मसाला ऐड कर रही हूँ। बस और कोई मसाला हमें इसमें ऐड नहीं करना है। तो हल्का सा इसे मिक्स कर लेंगे। अब लास्ट में हम टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ना नमक ऐड कर लेंगे। और मीठी कढ़ी बना रहे हैं तो दो टेबलस्पून जितना हम इसमें गुड़ ऐड करेंगे। गुड़ आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हो। कढ़ी को हल्का सा मिक्स कर लेंगे और इसे ना उबाल आने देंगे, तो इसे ढककर उबलने देंगे। दोस्तों ये गुजराती कढ़ी खाने में बहुत ही डिलीशियस बनती है, एक बार बना के ट्राई ज़रूर करना। और खिचड़ी के साथ और राइस के साथ या फिर पुलाव के साथ खाओ, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये देखिए हमारी कढ़ी भी बन के रेडी हो गई है। तो ऊपर से ना थोड़ा सा धनिया कट करके डाल देंगे, थोड़ा सा धनिया एक्स्ट्रा कट कर लेंगे, खिचड़ी में भी ऊपर से डाल देंगे।
और ये देखिए, आपको देख के ही पता चल रहा होगा कि कितनी टेस्टी लग रही है हमारी कढ़ी। इसका कलर वाइट है, लेकिन एकदम फ्लेवर से भरपूर होती है ये कढ़ी। एक बार खिचड़ी के साथ बना के ट्राई ज़रूर करें। हम हम तो इसे ना राइस के साथ भी खाते हैं और पुलाव के साथ भी खाते हैं। गर्मा गर्म खिचड़ी में घी डाल के और ये कढ़ी के साथ सर्व करोगे ना तो खाने का मज़ा ही आ जाएगा। तो डिनर में अगर हल्का फुल्का खाने का मन करे तो ये kadhi khichdi की रेसिपी एक बार बना के ट्राई ज़रूर करें। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट में यम्मी ज़रूर से लिख देना। आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हो मुझे एक बार कमेंट करके ज़रूर बताना, मुझे सबकी कमेंट्स पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। और अगर आप इसे बना के ट्राई करो तो मुझे ज़रूर से बताना कि आपको ये kadhi khichdi कैसी लगी। गर्मा गर्म खिचड़ी में घी डाल के इसे हम कढ़ी के साथ सर्व करेंगे। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। और ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए मुझे फॉलो ज़रूर कर लेना और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। Thank you for watching.